हेलो बच्चों, वेलकम टो डेक्लासिद अनलाइन पैरफॉर्म और आप आगे की पढ़ाई करेंगे, देखिए यह जो आपका मैथमेटिक्स लिए नमबर सिस्टम चल रहा है, देखिए यह आप लिए है फ़त इंपोर्टेंट कारण यह है कि जब की आप आगे चल के मैंने नमबर में टेखिए करेंगे, मत्मेटिक्स पढ़ेंगे, तो बिसिकली मत्मेटिक्स का ओरिजीन एक मतलब और इसे नमबर के मजहे से दो, कॉँट, वी निदेट टू काउंट, इस यह काउंटिं आए, कॉंटिं से, उसके और उपरिशन आया, रोड़ों आज आपके, यह functions आया, calculus आया, trigonometry आया, यह सब मैंने के अपना mathematics बना है, तो mathematics के लिए सबसे basic, जो guiding block है ना, वो है आपका number systems, इसको एकतम आपके, खोट के पी रहेंगेगा, dumb, चले, अब देखिए, बात हम number systems की कर रहते हैं, हाँ, इससे पहले के नम स्टार्ट करें, हम आपसे फिर वही चीज़ बोलेंगे, जो हर बार बोलते हैं, कि प्लीज, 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 आप class start करने से पहले, मतलब, ये वीडियो देखने से पहले, इस वीडियो के पहले वीडियो आम ने जो भी पढ़ाया है, उसको एक बार revise जरूर कर लिए, जरूर बनाईएगा, ये आपके भले क के लिए, खिक, और नोट को revise करना, ऐसे नहीं करना है, कि पढ़ लिए, पढ़िये, समझीए, क्या पढ़ा था, क्या नहीं पढ़ा था, उसको अच्छे से दिमाग में बिठा लीजे, जब तक चीज़ से दिमाग में बैट्रिंग नहीं, तब तर आपको chapter पढ़ने का कोई स्क्रेंग पढ़ने का है, क्या अगर आपने वीडियो नोट चीजै करान किये हैं, भरेट कुछ में बडू करने के वीडियो नहीं करो एख लिए कर जैघे, पहले रिवाइस करीए, चैज कर पार था, थी हए ऐख वीच हिं पाच मिन भीलय को बाचि ड़ियो क्यर का है, इस लिख दीके मुझ तो प्रिसक आपितिके में लिख देगें में एक रागर में भूत नेखेंगेंडेंगेंगेंगें। कि जो अधसा पार्ट, अभी तक हम आपको पढ़ाया था, कि जो numbers है, वो हमारी starts वे थी natural numbers से, जिसको हम n से denote करते हैं, फिर वह हम जब उनने इसमे 0 को add किया, तो all numbers कहां पहुचे, all numbers को हम w से denote करते हैं, फिर हमने नेगेटिव नेचुरल नमबर्स को इनवल्व किया, तब हम तहां पहुँचे, इंटिजर्स पे, इसको हम I और Z से इनॉट करते हैं, फिर उसमें इन सब के बाद हमें फिर फ्रैक्शन की ज़ना पड़ी, फिर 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 खाते हो ना, तब हम और हम दो थे खाते हैं, और आप चलब अजयादा दोस्तों का पाटी कर रहे हैं, तो आप विसी की ऐ फ्रैक्शन की बात हो रही है, तो जब P by Q टायप की नमबर्स हैं, इसमें आ गए, फ्रैक्शन तो इसको हमने का एक। फिर रेशनल लंबर्स, और से अटा फ्रैक्श सबसे इंपोर्टेंट इस चार्टर में यही है, बाकी सब तो मालेजिए जो आपको इंसर्टिंग राशनल लंबर्स बिट्वें तू राशनल लंबर्स यह क्या राशनल नहीं है, यह सब तो 9th class exam में कुछ ही खतम हो जाएगा, कोई ही आपसे पाते कहने वाले हैं, भाईया, लेकिन यह आपको जब तक आप mathematics से related है तब तक यह sequence याद होना चाहिए, अब आप लोग नहीं कहा है कि इसके पहले पासी properties पढ़े होंदी, commutative, associative, ठीक है, यह सब तक यह आपकी properties तो याद रखिएगा, लेकिन नहीं चीज़ है कि यह sequence याद होना चाहिए, कौन सा किसका sub-set है, sub-set मतलब किसी क्या बना है, whole number natural number से बना है, integer whole number से बना है, rational integers के बाद आता है, real rational, irrational से बना है, यह आपको याद है, ठीक, चलिए, अब हमने, यह जो rational की definition आपको बताई थी, यह भी तम याद रखिए, अगर गांच बांते है कि rational number is any number of the form P by Q, any number of the form P by Q, where P and Q are integers, and Q is not equal to 0, अब क्यों 0 क्यों नहीं हो सकता है, यह हमने आपको पिछली क्लास में बता दिया थी, क्यों 0 नहीं रखिए क्योंकि, division by 0 is not defining mathematics, देखे, हम यह कहते हैं कि 0 को आप 0 से किसी चीच को डिवाइड ही करते हैं, तो यहाँ पर आप इस number, आप यहाँ कुछ भी लिख यहाँ पर आप 0 से बढ़ा कोई क्लिख नहीं सकते हैं, अब यह कहते हैं कि एक ऐसा hypothetical number हम यहाँ लेकर आते हैं, इस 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 number होगा, जो 0 की राजू को चेंज कर सकता है, तब हम इसको डिवाइड कर लेंगे, जब तक हमारे पास यह infinity की value नहीं है, जब तक हमारे पास य हम division by zero को दूर से प्रणाम करेंगे, और सुधा भाव के साथ निकल लेंगे, जब तक है, जब तक हमारे कोशिक मत करियेगा, जब खतनाज चीज है, तुरंत आपका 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 egoistic बहुत, तुरंत ego पे लेता है, आपका गलत कर देता है, घलती से भी zero चोथा है, एक लिए अपका आपका आपका अपका आपका रिपोस्तिक corrobor देकर शिए तुरंतर हाओ तुरंतोर Selbstinder करना है, जब आउनिकल आपका आपका फिरश्तिक भागा अभी पहीं ज़ांगे, उसकर बिदोग कर रेता है, तुर देखा भी Zero करना, भी दूर्य दिवाएट लेकिन जीरो है बड़ा खटरनागी नमबर, इसकी एगो से बच करते हैं, इसकी एगो हड़ होई नहीं कि कोर्शिन का अंसर तुरंट गलत जहां आपनी जीरो से डिवाइडने का अंसर लिखने की कोर्शिश की तुरंट वह आपको साफ कर जाएगा, इसको नमबर को, चलिए अब हमने इसलिए क्लास में आपको एक कोशी करवाया था, जिसमें आपके इसकी इसके बहुत दो तरीके हैं, तो आप कोई भी फ्राक्शन ले लिजिए, रैंडम ली, कोई भी नेचर ले लिजिए, रैशनल नमबर, ले लिजिए, उसके बीच में, बिसिकलिए हम कहते हैं कि जैसे आपकी यह number line है, कि इसके बहुत सारे numbers होते हैं, हमारी company 0 से start होती है, 1, 2, 3, 4, इधर भी आपकी आती है, minus 1, minus 2, minus 3, minus 4, अब में करते हैं, इस number बे आपकी धर भी plus infinity दिख आती है, इस arrow का significance यही होता है, you can go till infinity on both sides of this number line. अब आते हैं इसके number line, हम यह कहते हैं, number यह concept यह होता है, कि पहले तो कोई counting की नहीं, हम एक चीज को एक मानते हैं, जैसे एक गाय आई तो एक हो गया, एक भैस आई तो एक हो गया, एक बेड आई तो एक आगया, मैं ए तो हुन, टिक, लेकिन क्या हुआ, कि भाई, एक standardize करना कि नहीं कितना बड़ा वान है, कोई हाथी को, एक हाथी को एक बोल रहा है, कोई एक चीटी को एक चीटी बोल रहा है, पर बाग तो दोनों की सही है, न तो चीटी भी आधी थोड़न हो जाती है, हाथी के, अपने एक whole entity है, एक है हाथी भी अपने में एक whole entity है, वेल बचली तो हम यह कहते हैं कि इसको standardize करने के लिए गया है कि हम किसी भी एक unit को हम 1 बान नहींगे, कोई standard नहीं है, मेंटर के लिए, measurement के लिए लगा है, weighing के लिए लगा है, सबकी एक unit fix कर देगी, तो सबकी unit fix कर देगी ताकि हमारी counting start हो गया, यह कहा जाता है कि हम इस पर एक uniform distance को 1 माल देते हैं, यह हमारा 1 unit है, उसके बाद इसी को हम replicate करते जाते हैं, यह 1 है, 1 plus 1, 2 हो गया, 2 plus 1, 3 हो गया, 3 बाद चार बार इसको रखा तो 4 हो गया, negative side हो जाते हैं, यह minus होता जाता है, और हम आते हैं, देखिए, इन दोनों के बीच में, किसी भी दो numbers के बीच में, हम कहें कि आप इस number में को काटना इसका है, काटना means, इसकी काटना, इसकी काटना, इसकी काटने कहा जाए, तो there is infinite possible lines, जिससे आप इसको कट कर सकते हैं, clear, मतलब कैसे, कि जैसे मान लिए, आप, आज आपके बड़े हैं, अंग्रियां, मोटी हैं, तो आप पर इसकी के इतना आपके लिए कुछ में है, लेकिन एक चीटी को आप दीजिए, एक चीटी से कि ना आपना आपके काटने के तो इसके बहुत सारा हो जाएगा, उसी तरीक आपके काटने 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 काटन इन दोनों के भीज में आप infinite numbers exist करते हैं जहे वो rational होंगे या irrational होंगे वो बात की बात है अब क्या है हमें करते हैं कि चलिया इसके भीच में infinite numbers हैं तो क्या हम बुलकुल लिख भी सकते हैं इसमाल के आपसे कहागे कि 2 और 3 के भीच में आप 10 irrational numbers बुसादे हैं तो आप कहें भीच में 10 numbers होंगे आप क्या करिए इसके भीच में 10 लाइन खीच जिते हैं ऐसे हैं एक दो तीन चार पाम शे साथ आठ नौ दस यह 10 खीट यह आपने अब एक क्यों क्यों पर यह जैसे 2.1 हो गया यह 2.2 हो गया 2.3 हो गया 2.4 2.1 हर number 2.3 के बीच में है तो 2.1 क्या हुआ हुआ 21 by 100, 21 by 10, 22 by 10 फिसी कली इस number 9 को आपने 10 हिस्तों में बाट दिया और एक एक हिस्ते को अलग अलग लग लिख लिख दिया वसी तरीके से 20 बाटना होता हुआ हम क्या लिखते हैं फिर आप इसको 100 बाट के 20 हिस्ते लिख लिख लिखे गे जिए जैसे question आपको था, कि find 5 rational numbers between 1 and 2, चलिए हम दूसर करते हैं, suppose करें, find say 5 rational numbers between 4 and 6, suppose करें, चार और 6 के बीच में आपको बहुत सरी rational numbers लिखने हैं, पांच ही लिखने हैं, अब दीखिये, हमें 4 से बड़ा और 6 से छोटा चीए, method 1, पहला method तो यह है, आप क्या करिए, 4 और 6, इसके बीच में आने वाला एक number होता है, 4 plus 6 by 2, इसके बीच में आने वाला एक number, 4 plus 5 by 2, किसी दो नंबर के बीच में यह number हमेशा लिखने हैं, this is the middle point between these two lines, क्या आज़ बोलते हैं इसको, यह कितना आगे आपका, 9 by 2, उसी तरीके से यह कितना आया, 6 plus 5 by 2 which is equal to 11 by 2, अब आपके पास कितने numbers हो क्या है, 4 और 6 के बीच में एक number मिला 5, एक number मिला 9 by 2, एक number मिला 11 by 2, अब आपको दो और चीजिया, इसको अफिर number ने रिप्लाट कर लिए, यह आपका 4 है, फिर 5 है, यह 6 है, इसके बीच में क्या मिला, 9 by 2, और इसके बीच में क्या मिला, 11 by 2, कि? चार अच्छे क्विच में तीन numbers दोन लिया है, अब दो number और दोन लेका है, इस दो number दोनने क्या मिलाएंगे, इन दोनों के बीच में दोन लिजिए, एक number दिया आएगा, 4 plus 9 by 2, 6 is equal to 8 plus 9 by 2, और 17 by 2, इन दोनों के बीच में एक number दोन लिजिए, 11 by 2 plus, एक number बच्चों, 4 plus 9 by 2 by 2, छिक है, 4 plus 9 by 2 by 2, yeah, 8 plus 9 by 2 into 2, which is equal to 17 by 4, आएगेः, 4 for the 16, 4 point some अब देखते हैं, 11 by 2 plus 6, यह कितना है, by 2, यह आपका आएगा, 11 by 2 plus 12 into 2, यह 2 इसका LCM आया, और यह 6 to the 12 plus 11 कि यह कितना हो गया, बच्चों, 12 plus 1, 11 23 by 2, 4, यह कितना आता है, 6, 4 गया 24, 4 से एक कम आ गया, तो अब देखिए आपके पास कितने numbers हो गया, 1, 2, 3, 4, यह दोने numbers कहां आ रहे, यह आपका आ रहा है, 17 by 4, और यह आपका आ रहा है, 23 by 4, टोटल आपके 5 numbers आ गया, 4 और 6 के पीस में, यही आपको सीखना है, एक तो मैठड य हो गया, अब दीखे, मैठड और भी बहुत सारे हैं, दूसरे मैठड इससे काफी आसान है, मैठड टू, मैठड टू यह कहता है, कि जैसे आपको 4 और 6 के बीच में 5 numbers डालने हैं, तो हम कहेंगी कि इससे एक ज्यादा number से उपर निचे multiply, divide कर दीए, कैसे, वो ऐसे, कि जैसे माल लिए, आपको 5 गालने हैं, तो आप बस इसलिए कि, आप हमने पिस्की चाहता है, आपको बजाते हैं, कि 4 by 1 लिखा है, और 6 by 1 लिखा है, तो एक ज्यादा इसलिए बहुतते हैं, कि अगर इसलिए बीच में डिफरेंस 1 रहेगा, तो भी आपको कम से कम 5 मिल जाएंगे, अगर इसलिए जादा है, तो आपको 10 मिल जाएंगे, लेकिन उतने से जादा से मंटिप्लाई करने से, मिनमम डिफरेंस पर भी आपको मिल जाएगा, बिसिकली यह को नंबर मुल्टिप्लिकेशन वाला है, यह आपको चूज करना है, चूज करना है, मतला हमें ऐसे नंबर क बड़े से बड़े नंबर से मंटिप्लाई करने, क्यों हम लिखते हैं involved, आप 1 इंटो 6 और 6 एंटो 6 और.. 1 into 6, अभी भी देखिए, तो नमबर्स से भी लिखे हैं, यह 6, यह 4 ही लिखा है, यह 6 ही लिखा है, यह नमबर्स क्या बनें आपके लिखें? 6 वोजा 24 by 6 and 36 by 6, यही दो नमबर्स हैं आपके, अब इसके बिखें आप बहुत सारी नमबर्स लिख सकते हैं, कैसे? 24 by 6 यह आपका तहला नमबर 4 दिया होगा है, 25 by 6 इससे बड़ा होगा या नहीं होगा? होगा, 26 by 6 इससे बड़ा होगा या नहीं होगा? होगा, 27 by 6 बीर से बड़ा होगा, 28 by 6 बीर से बड़ा होगा, 29 by 6 बीर से बड़ा होगा, 5 मिल गया ना, यह तो उसने नहीं कहा ना, और तो काहान ही करतें, बुले हैं खें पांच डाशनल लिक देखें, न रहो जाता हैं, बल्कि आप जाता ही लिख सकते हैं, 30 by 6, 31 by 6, 32 by 6, 33 by 6, 34 by 6 and 35 by 6, 36 by 6 में लिख सकते हैं, तो फो 6 वजाता हैं, तो देखिए बैसे कि आपी किजिने नमबर से इंसक्टर दिए है दो दो चार एक पांच दो दो चार दुछे ग्यारा नमबर आप इंसक्टर दिए बजलब बिना एकसी जोड अगड़ाने के सीधा ग्यारा नमबर फटा फटो लिए यह ज़दा ही जी रहना है जी चैड़ कोई दिक्तक नहीं जो आपको एजी लगे उससे कर दीजिए वागे बढ़ते हैं अब सब्सक्राइब कर फारते नहीं की हमारा ट्रिक होता है पहले हम कट्रिन वाला बताते हैं ताकि आप उसको ध्यान से कि जिसको भी अगर आसान रास्ता मिल गया ना वो कभी भी बड़े वाले method को सीखेगा नहीं, पर इसका मतलब यह नहीं है कि बड़ा वाले method इंपॉर्टेंट नहीं है, हर method की अपनी जगह यह importance होती है, ठीक है, तो चलिए, अब method 3 यह कहता है, जिसमान दिजा आपको 4 और 6 इसके दीचे 5 rational numbers लिखने हैं, decimals, आप लोगा ने पढ़ी ही है, division पता ही है, decimals में decision लिखना है, ठीक, यह हम कहते हैं, आप दीचे 4.1, 4.2, 4.3, 4.4, 4.5, अब दिखिए, एक, दो, टीम, चार, पांच, कायदे से लिखा है, यह number 4 से बढ़ा है, 6 से छूटा है ना, 6 तक कोजे ही कहा है, ऐसे आप कितरे numbers लिख सकते हैं, 19 numbers, यह सारे के सारे numbers, लिकिने अब दिखिए, अब दिखना है नहीं, इसको हम क्या लिखेंगे, 41 by 10, 42 by 10, 43 by 10, 44 by 10, 45 by 10, basically यह उसी पिछले method का ही extension है, पिछले method का ही extension है, इसमे हम क्या करते हैं, उपर निचे 10 से multiply कर देते ह number 10, by 1 into 10 से ले कर के, 6 into 10, by 1 into 10, यह पिछे number 10, यह葉 को प्क olması क्या बना?, 40 by 10, यह आपको क्या बना?, 60 by 10, number 10, start ही में, 41 by 10, इसे बढ़का , 22 by 10 बजी बड़ा होगा, 43 by 10 बिजी से बड़ा होगा, 44 by 10 बिची ब़जी से बड़ा होगा, 45 by 10 बिची छिक से प्रिया, कोई टिट कर ? कोई टिट कर दो वच्छो प्रीज आप लोग comment section में लिख दीजिएगा और अगर आपने हमारे अपले किशन को download किया है तो वहां भी आप chat box में लिख सकते हैं और अगर आपने हमारे admission लिया है तब तो आप anytime you can give us a call और आप पोस्ट कर दीजिए वहां आपको solution मिल जाएगा और इंतो वहां लाज live classes होती है वसमें no doubt discuss कर दिया जाएगा but anyways हम इस बार के प्रश्राइज नहीं करनें कि आप admission लिखें क्योंकि doubt हम आप से भी discuss कही देंगे ठीक है चलिए आप लोग I hope कि इतना clear हो क्या होगा अब उन लोग आगे रोटते हैं और आगे पढ़के हम लोग आपकी जो exercise 1.1 उसको discuss कर लेते हैं ठीक है पच्छो इससे पहले है कि हम exercise 1.1 discuss करें हम आपसे एक और कुछ और questions पर different type के करणा रहें तो थो थोड़ा अच्छे है ठीक है कठीन है कठीन है तो इनको questions करने के पाद दिख्या अबने कोई कठीन चीज कर ली तो आसान चीज तो आसान हो ली जाती है पहला question यह है कि आपको 11 और 12 के पीच में पाँ चर्शन सब में आपको पाँ चर्शन और नंबर से इंसर्ट करने हैं लेकिन हार पर आपका number different time का है पहला है जिसमें आपको 2 integers दिए गया है हम यहां changes नहीं करेंगे दूसरा है दो fractions दिए गया है जिसमें की denominator सेम हैं फिर तीसरा है जिसमें दो fractions दिए गया है लेकिन इसमें denominator भी different है मतलब 2 by 5 और 3 by 10 अब ऐसे questions अगर आपने कर लिए तो समझ लीजे कि आप dumb questions विए पारंगत है पारंगत में जब पारफेक्ट चलिए पहला करते हैं आपके पास हमेशा 2 methods पे अवेलेबल नहीं है ठीक दो method पहला तब दोनों के midpoints लिखते जाहिए midpoints पास हो किसी 11 और 12 है पहला midpoint 11 plus 12 by 2 which is equal to 3 23 by 2 यह पहला number तब 11 23 by 2 और 12 अब एक number आपको में चुका आप इन दोनों के बीच में एक number insert करिए और इन दोनों के बीच में एक number insert करिए और जायाएगा 11 plus 23 23 by 2 whole divided by 2 यह आपको 23 by 2 plus 12 by यह आपका आगा number 22 plus 23 by 4 और यह आपका आगेगा 23 plus 24 by 4 यह नंबर आपका बना, 3, 2, 5, और 2, 2, 4, 45, 5, 4, और यह आपका बना, 7, और 2, 2, 4, 47, by 4, कुछ गबर हो गया, 22, 22, 22, plus 23, यह आपका बना, 3, 2, 5, और 2, 2, 4, 4, 3, 7, और 2, 2, 3, तो यह आपके दो नंबर्स हो गया, तो आपके नंबर्स क्या बनें, 11, 45, by 4, फिर 23, by 2, फिर 47, by 4, और यह आपका आगया, 12, ठीक है, चेक करना, खिस्माली का फिर गिमांग में डाव काहसे थे, कैसे, तो दिखे, अगर यह आपके, होता, तो यह 12 हो जाता, मतलब 12 से चोटा नंबर है, और यहाँ अगर 44 होता, तो यह 11 हो जाता, मतलब अभी आपके चली जा रहे है, तो दो नंबर्स और लिखने है, तो यह 4 नहीं कर देना है, तो यह आपके आपके आएगा, और 8 84 15, 1 4, 1 5 4, 95 by 8, शेक, इवायच कि रखनी जाएं, होता है मतलब यह नंबर 12 से चुटा है we have got two more numbers 95 by 8 and 89 by 8 यह आपके अब वो पांच नंबर हो गया पहला नंबर दूसरा नंबर तीसरा नंबर चौथा नंबर पांचमा नंबर लेकिन हम आपको कभी भी यह सजेस्क नहीं करेंगे कि अगर इंजान में कुर्श्यन आता है तो आ तो अगर आपको आसान तरीका डोड़ना है तो दूसरा वाला मेंकर अप्लाई करिए उसमें आपका भी भी गलत नहीं होगे और दूती चीज यह दी है नो बच्चों कि यह तो मान कि हमने इंटीचस ने स्टार्ट किया बाकी के दूर्बों क्वेस्टिन चों और अल्री फ आपकोषण से फ्रैक्शन और अदीचस प्लेघ्टिन चेसलेगा उगे उन्नेस्टिया और कॉम्प्लिकेटिंग दिग तो हम क्या करेंगे चीजों को आसान करेंगे तो मैं घाटड तू 11 और 12 हमें चाहिए का हमें का चाहिए है हमें यह डो नंबर्स हैं 11 और 12 इसके बीफ तो यह पांच नम्बस लिखने हैं, हम क्या करेंगे, इसको उपर नीचे 6 से मंटिप्लाइब कर देंगे, यह क्या एका इका, 66 बाइब 6, 11 बाइब 1 है ना, इन्टु 6 बाइब 6, वहां से मंटिप्लाइब करेंगे, यह क्या बना, 66 बाइब 6, अब इसके बीच में आप 68 बाइब 6, 69 बाइब 6, 70 बाइब 6, and 21 बाइब 6, यह आपका, यही है आपका, 67, यह वो 5 बैसनल नम्बस हैं, जो कि आपके, 12, 11 और 12 के बीच में लाइब करेंगे, ठीक है, इसको आप लोग नोट कर लीजिए, ठीक है बच्छों, I hope आप उपने नोट कर लिया होगा, अब देखिए, अब एक fraction वाला भी हम करवा देते हैं, अब कुछ हाँ आप लोग उपनी तरसी भी सोचना होगा, देखिए, हम यह कहते हैं, हम यह कहते हैं, कि आपको, जो question आप खुद से कर लेगा है, जो question आप खुद से कर लेगा है, उस question को आप अभी भी गलत नहीं करेंगे कि आप भी भी जिंदगी में गलत नहीं करेंगे, मत जादे से हमने यह question दिया, अगर आपने खुद से सोच लिया, कैसे कैसे logic लगा है, कैसे release करके हम इसको कर लें, तो समझ लेगी है, कि इस concept में आपको कभी जिंदगी में दिक्कत नहीं होगी, तो हम आपसे यही suggest करेंग कर लीजिए, अगर कर लेगा बच्चों, अगर आपने खुद से कर लिया, तो बच्चों, यह मेरी guarantee है कि आपको कभी भी इस type of person कैसे भी घुमाफिरा के देदे, आप कर लेजाओ, लेकिन बच्चों, अब नहीं कर पाए, तो हम बता देंगी, तो कर लेना कभी, यह तब ज आपका पहला नंबर है, तो यह आपका पहला नंबर है, 11, sorry, 1 by 4, और दूसरा नंबर है, 2 by 4, अगर हम ध्यान से देखें, नंबर लाइन पे, जो आपका नंबर 1 है और 2 है, इसके चार हिस्से करिए, एक, दो, तीन, और चार हिस्से आपने कर लिये, तो यह नंबर क्या हो गया, यह 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, ठीका, यह 2 by 4 हो गया, मतलब हाफ, यह 3 by 4 हो गया, और यह 4 by 4 हो गया, ठीक है, very good, कोई दिक्कत नहीं, अब हमें क्या करना है, अभी तक हम लोग इंटिजर्स के बीच में ढून रहे हैं, अब हमें क्या करने हैं, इन दोनों फ्रक्शन की किसी बी पोर्शन को आप कातले हैं, how ever small it may be, कितना भी जितना चोटा हो सके न उतना चोटा आप कातलो, उसमें धी आपको infinite numbers मिल जाएं, अमें तो 5 ही जोनने हैं, जिब infinite में 5 जोनना कौन से बढ़एगा है, let's try, हमें का एक लगरना है कि 1 by 4 और 2 by 4 के बीच में कितने numbers जो तिक तो किस से multiply कर दें उपर नीचे ? देखो इसको अगर आप 6 से multiply करें तो यह 6 भाई? कम तीं हो जाएगा? यह 12 भाई 6 अर 12 की बीच से 5 नुमर पर मिल जाएगा ना 6 वह चेख निए numerator केक ना होता है यह 6 बनेगा इसका इमिलिटर, इसका 12 बनेगा, तो 6 औ 12 के बीच में क्या के मिलेगा, 7, 8, 9, 10, 11, पाच में जाएंगे हमें, तो हम क्या करेंगे, इसको भी 6 by 6 से मिल्टिप्लाई कर देंगे, और इसको भी 6 by 6 से मिल्टिप्लाई कर देंगे, यह नंबर क्या बना आपका, 6 by 24 यह नंबर आपका बना 12 by 64 जा 24 624 12 24 और छेवर के निच में है आप वो 5 नंबर डूंड में प्लिको 7 by 24 8 by 24 9 by 24 24 यह वो 5 नंबर्स हैं यही वो 5 नंबर्स हैं जो हमें ढूंड लिया है अगर जिन बच्चो ने इसको अपने से कर लिया बच्चो अब मान लो आप पधाई के पात्र हो जीरी डेजर वेन अप्रिशिकेशन और हमाइकर से चॉकलेट लिए तिक अब चॉकलेट यहां से तीम बिश्य दे नहीं पाएंगे तो आप भी मामी पापा से लिखे लेगा ठीक है चलिए यह हो गया आपका पांच नंबर्स बिटबीन 1 बाई 4 एंड 2 बाई 4 ठीक बजिक कर नहीं तो अब बच्चों क्योंकि हम आप इतना मोटिवेट कर रहे हैं कि आपको खुद से थोड़ा अलग है इसी थाइप काम क्वेस्टिन रेथे कि भाई 6 बाई 4 ए 7 बाई 4 बीज में चाहर नंबर्स बुसाओ तो ठीक आप कर लिजाओगे बट इस इस अपने अपना दिमाग में लगाया अपने पढ़ी चीज को एम्पलेमेंट किया अपना दिमाग लगाओ अगर आपने ये पांच नंबर कर लिए तो बाई 5 बाई 5 बाई 10 के बीच में तो मान लो बच्चों मान लो किस सब्जेक्ट में आप एक्सपर्ट हो गया ठीक है तो आज की वीडियो को हम लोग यहें गरां देखते हैं प्लीज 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 इस को कर लिजे और एक्सर अगहीं किस आज कल वर्चुल जमाने ना वर्चुब मींटिंग्स चलती हैं वर्चुल राईयएं चलती हैं वर्चुल ट्राइस चल रही हैं तम वर्चुल पिटाई भी करेंगे तिक आप लोग ठीक्सली अ आने से पहले 1.1 एक्सरशाइज 1.1 को डिशनेटली ट्राइं क before we depart please subscribe to our channel like our videos and download our application from place to thank you very much see you next video